Hello friends, Sugam Gyan channel में आपका स्वागत है और एक बार मैं फिर हाजिर हूं समसामयिकी संबंधित कुछ प्रश्नों को लेकर। अगर आपने अभी तक सुगम ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए जिससे कि हम आगे जो वीडियोज अपलोड करेंगे उसकी जो सूचना है वो आप तक पहुंच सके। और प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिए क्योंकि अंत में मैं एक प्रश्न पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, इंडिगो एयरलाइंस के नए सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? इंडिगो एयरलाइंस के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन नियुक्त हुए हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर है Ronjoy Dutta. Ronjoy Dutta IndiGo airlines के नए सीईओ नियुक्त हुए हैं। इंडिगो एयरलाइंस की स्थापना 2005 में हुई और परिचालन इसने शुरू किया 2006 में और इसका हेडक्वार्टर है गुड़ गुड़गांव अर्थात गुरुग्राम में और वर्तमान में चेयरमैन हैं एम दामोदरन और प्रेसिडेंट हैं आदित्य घोष। आज का हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर है नई दिल्ली। नई दिल्ली में कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है और जो दिल्ली के वर्तमान सीएम हैं वो हैं अरविंद केजरीवाल, गवर्नर हैं अनिल बैजल और लोकसभा की कुल सीटें हैं सात, राज्यसभा की सीटें हैं तीन और विधानसभा सीटें हैं सत्तर। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सुल्तान अब्दुल्ला निम्न में से किस देश के नए राजा बने हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर है मलेशिया। मलेशिया के नए राजा सुल्तान अब्दुल्ला बने हैं और मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर और वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं महाथिर मोहम्मद और वहाँ जो मुद्रा प्रयोग होती है वो है रिंगिट। आज का हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस युद्धपोत से L R S A M L R S M missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर है आईएनएस चेन्नई। आईएनएस चेन्नई युद्धपोत से एलआरसैम मिसाइल का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया गया है और एलआरसैम एलआरएसएम की फुल फॉर्म होती है long range surface to air missile. LRSAM की फुल फॉर्म है long range surface to air missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है।
हमारा आज का अगला प्रश्न है 25 जनवरी को कृष्णा सोबती का तिरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया, वह किससे संबंधित थी? तो इस प्रश्न का उत्तर है साहित्य। कृष्णा सोबती जानी मानी साहित्यकार थी और इनका जो प्रमुख साहित्य है वो है जिंदगी नामा, दार से बिछुड़ी, दिल ओ दानिश, बादलों के गोले तथा सूरजमुखी अंधेरे के। और इनका उपन्यास एक है मित्रों मराजानी से इनको प्रसिद्धि प्राप्त हुई थी और इन्हें जो पुरस्कार प्राप्त हुए उनमें से प्रमुख हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार 1980, साहित्य अकादमी फेलोशिप पुरस्कार उन्नीस सौ छियानवे और ज्ञानपीठ पुरस्कार 2017, कथा चूड़ामणि पुरस्कार 1999 में। आज का हमारा अगला प्रश्न है 24 जनवरी को इसरो ने माइक्रोसैट आर और कलाम सेट वी टू उपग्रह को किस प्रक्षेपण यान से सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित किया है? तो इस प्रश्न का उत्तर है P S L V C चवालीस। P S L V C forty four से अभी हाल ही में इसरो ने माइक्रोसैट आर और कलाम सेट बी टू नाम के दो उपग्रह प्रक्षेपित किए हैं। और इसरो की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई और इसका मुख्यालय बंगलुरु में है और वर्तमान में चेयरमैन है के सिवन। आज का हमारा अगला प्रश्न है, नई दिल्ली में दो दिवसीय प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2019 का आयोजन किसके द्वारा किया गया? इस प्रश्न का उत्तर है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र। राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र अर्थात एनआईसी के द्वारा प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2019 का आयोजन किया गया है। और जो एनआईसी है उसकी फुल फॉर्म होती है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। इसकी स्थापना 1976 में हुई, मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान में महानिदेशक है नीता वर्मा। और जो प्रौद्योगिकी सम्मेलन 2019 संपन्न हुआ उसमें उसका जो इस बार का थीम थी यानी विषय था वो था technologies for next gen governance. आज का हमारा अगला प्रश्न है, कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग की सद्भावना राजदूत के रूप में निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? तो इस प्रश्न का उत्तर है काथरयनी अम्मा। काथरयनी अम्मा को कॉमनवेल्थ ऑफ लर्निंग की सद्भावना राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है।
आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस साहित्यकार को हाल ही में वर्ष 2017 के लिए सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इस प्रश्न का उत्तर है सितांशु यशचंद्र। सितांशु यशचंद्र के लिए वर्ष 2017 के सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है और इनका काव्य संग्रह है एक बखर के लिए इन्हें ये सम्मान दिया गया है, सरस्वती सम्मान। इनका काव्य संग्रह है, याद रखेंगे, बखर। और इन्हें जो अब तक सम्मान मिले उनमें प्रमुख पुरस्कार हैं पद्मश्री 2006 में और साहित्य अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ सतासी में। मैंने कल एक वीडियो में, यानी जो पिछला वीडियो था हमारा, उसमें मैंने एक प्रश्न पूछा था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 23 जनवरी को कहां पर सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन किया? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है दिल्ली। दिल्ली में प्रधानमंत्री जी ने 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन किया। और आज के वीडियो का हमारा प्रश्न है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? ए 25 जनवरी, बी 24 जनवरी, सी 23 जनवरी, डी 22 जनवरी। आपको इस प्रश्न का सही उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।